हाल ही में दो ऐसी फिल्मों की घोशणा हुई है और अब बायोपिक को लेकर एक बड़ी बात सामने आई है ये खुलासा किया है हिंदी फिल्म इंडास्ट्री के मजबूत आक्टर्स में से एक परेश रावल ने ट्विटर पर एक सवाल का जवाब देते हुए परेश रावल ने ये कंफर्म किया है कि वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी पर बनने वाली फिल्म का हिस्सा है गुजरात के विधान सभा चुनाव में परेश रावल ने नरिंद्र मोधी के समर्थन में कई जन सभाई की थी और वो उनके करीबी भी माने जाते हैं उन्होंने ये कहा था कि मेरे आक्टिंग करियर के लिए भी नरिंद्र मोधी का रोल निभाना एक निरणायक और अमिट छाप छोड़ने वाला पल होगा गुजरात के रहने वाले परेश रावल ना सिर्फ फिल्मों बलकि थियेटर में भी काफी सक्रियर रहते हैं उन्होंने 1993 में मोधी के आदर्श और गुजरात के जननायक सरदार वललब भाई पटेल का रोल फिल्मी परदे पर निभाया था फिल्म का नाम था सरदार और ये लौह पुरुष के जीवन पर आधारित थी अभी वीडियो को लाइक करें शेयर करें और अभी चानल को सब्सक्राइब करें इसी तरह की चटपटी नियूस देखने के लिए फिर मिलेंगे मसालेदार खबरों के साथ बाई बाई